हलो दोस्तों कैसे हो आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होगे आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि यदि आपके कोई भी यूटूब वीडियो पे आपके कोपी राइट स्ट्राइक आ जाता है तब उस इस्तती के अंदर आप क्या करोगे यह वीडियो ऑल्ड यूटूबर के लिए भी है और जो नए यूटूबर हैं उनके लिए भी है और जो अभी अभी चैनल बनाना स्टार्ट कर रहे हैं उनके लिए भी है तो उसके अंदर होता क्या है कोपी राइट स्ट्राइक जब आ जाता है तो हम कोपी राइट अचेहां तो ये वीडियो कोपी राइक जाता है चौतने मिट आता है तो यूट्यक चैनल कोपीराइट उल्टंप मधसे तरह कर दिया करेंगे का उसरी इस जानल पर अशोरा में कि उन्माणा योट्व के जाता है तो य्या जक्लतरों लोग रिमूव कैसे करने वाले हैं तो घबरानी की जरूर नहीं है आज के वीडियो के अंदर हम लोग यही सब बात करने वाले हैं तो step-by-step वीडियो को देखें तो बिना time waste के वेए चलिए स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं तो दोस्तों आप देख रहे हो कि मेरे पास यह मेल आई है कि हाई टेकनिकल दोस्त इंडिया तो यह यह जो वीडियो है इसका मेरे को यह देखो यूरल दे रखाए कि इस वीडियो पर जो है वो टेकडाउन ह प्राइस हुआ है वो भी केमटीश या ने किया है तो होच सकता है मैंने वीडियो के अंदर कोई भी उस कंपनी की टर्म कंडिशन को फॉलो नहीं किया है या जो भी दिक्कत होगी तो किसी कारण से ही केमटीश वालो ने मेरे पर यह वह क्लेम किया है या क्लेम बोल दो या कोपिराइट इस्ट्राइक किया है मेरे पर तो यह वीडियो अभी यूटूब से हट चुका है वैसे आप पबलिक नहीं है सब को सो नहीं हो रहा है बट मेरे वाले में सो जुरूर हो रहा है तो मैं आपको इस्टे बाइस्टे बताऊंगा कि यदि ऐसा आपके साथ कभी हो जाए इन फ्यूचर तो ध्यान रहे सबसे पहली बात तो 90 दिन के अंदर यह अटोमेटिक ही हट जाएगा और आपको पहले हटाना है तो क्या प्रोसेस है वो आपको मैं स्टे बाइस्टे बताऊंगा लेकिन ध्यान रहे नब्बे दिन के अंदर आपके तीन से चोथा स्ट्राइक है वो नहीं आना चाहिए तो यह मेरा भी पहला जो है कोपिराइट स्ट्राइक है तो सोचाब आप सब के लिए बना दूँ इन फ्यूचर आपके भी काम आएगा तो यह देखिए यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर मुझे कोपिराइट स्ट्राइक दिखा रहे है एक वीडियो हुआ है तीन तक है अब तो आप देख रहे होंगे स्ट्राइक की डेट यह है और एक्सपार डेट आपके सामने है आप देख पार है स्क्रीन के उपर तो यह सब कुछ एक्सपार होने की डेट है तो वैसे तो को यह claim किया है केम्तिश्या ने तो मैं इसकी जो email id है उसको क्या कर लेता हूं copy कर लिए तो step by step video को आपको देखना है copy कर लिए अब मैं इनको mail करूँगा और mail में आप कुछ भी लिख सकते हो तो मैं new mail है वो create करूँगा तो केम्तिश्या सब्जेक्ट आप यहां पर दे सकते हो कि copyright claim दोस्तों अब आपको यहां पर type करना है subject subject आपको वो type करना है जैसे मानलो कि मैं यहां subject है वो copy किया हो मेरा paste कर देता हूँ copyright जो strike लगा है वो remove के लिए मेरा subject है केम्तिश्या से बोल रहा हूं कि जो आपने copyright strike लगा है मेरे पर वह आप remove कर दें तो केम्तिश्या वाले देखते हैं क्या reaction लेते हैं उसके बाद में वो पता चलेगा तो उसके बाद आपको यहां पर जो type करना है वो मैंने पहले notepad के अंदर लिखावा है तो already type क्या है क्योंकि मैं पुरा type करके देता आपको तो वीडियो भी काफी लंबा हो जाता तो मैंने लिख दिया sorry for upload video column बना के वीडियो का जो title है वो title type कर दिया उसके बाद आपको same to same यह type कर देना है कि by mistake यह मेरी जलकी से वीडियो है वो upload हो चुका है तो आगे मेरे चैनल पर ऐसे mistake है वो next बाद नहीं होगी और आप चाहो तो education के purpose से भी लिख सकते हो जो भी आपका video हो फिर मैंने लिख दिया here are video details video का जो link है जो URL आता है video का जो link होता है ना वो मैंने यहां पे test किया है कि यह video था और म मैं इसको पूरा का पूरा है वो copy कर लेता हूं आप अराम से देख लीजिए screenshot ले लीजिए और screenshot लेने की वेसे भी जुरूरत नहीं है आपको video के नीचे मिल जाएगा type किया हूँ as it is आपको सिर्फ copy paste करना है बस ध्यान रहे copy paste करो तो इस चीज का ध्यान रखना video का URL अपन मेरे वाला ही copy करके paste कर दो इस चीज का ध्यान रखना है तो अब मैं पूरे के पूरे को है वो copy कर लेता हूँ और अब क्या करता हूँ मेरी email ID में जाता हूँ और वहां पे जाके क्या कर देता हूँ पेस्ट कर दो तो यह paste करने के बाद में मैं send कर दूंगा केमटी या इस ID को और इसके पास है वो चला जाएगा चला जाने के बाद में देखते हैं एक दिन में दो दिन में जब भी केमटी से इसको शोग करेगा या तो मुझे कुछ reply देगा या फिर अपना जो वीडियो है वीडियो मेरा जो copyright strike किया है उसको हटा देगा तो मैं यह इसरा जो step है वो आप यहां चाहूँ तो counter notification में भी कर सकते हो तो सबसे जो best option होता है इसमें आपको बहुत लंबा process होता है करने के लिए तो आपको simply एक और बताते था हूँ कि यहां पर आपको click करना है उसके बाद आपको यहां पर एक YouTube की ID मिलेगी तो आप same to same यह चीज ह है वो कर सकते हो यह देखिए copyright YouTube ID पर भी आप है वो mail कर सकते हो जो आपने Camtisha को किया है तो यह भी क्या करेगा यह भी आपकी जो mail आई हुई है उसको वो Camtisha को जैसे मैंने मेरे Camtisha ने claim किया तो वैसे ही आगे की जो आप पर जो claim strike कर रहा है copyright strike कर रहा है उनके पास जाएग कि सामने वाला बंदा है वो sorry बोल रहे तो सामने अब क्या reaction लेता है वो हटाते है या नहीं हटाते है वो उन पर depend करता है लेकिन अपना जो काम है वो हम लोग करी देते हैं तो फिर से मैं एक नहीं email send करूंगा और यह YouTube की हो गई subject है वो सेम हो जाएगा मैं यहां पर इसको send नहीं करूंगा क्योंकि मैं already send कर चुका हूं तो आप लोग है वो send करना चाहो send है वो कर सकते हूं और यहां पर वो अपना same to same fund हो ही लिखना है copy करना है और यहां पर paste करना है पर इस YouTube ID पर है वो send कर देना है तो कुछी देर में आपके जो वीडियो पर copyright strike लगा है वो हट जाएगा और यदि यह नहीं हटता है तो 90 दिन के बाद वे से भी हटने वाला ही होता है पर ध्यान रहें 90 दिन के अंदर कोई और वीडियो पर copyright strike नहीं हो जाए तो दोस्तों कै बने रही है टेकनिकल दोस्त इंडिया के साथ जाहें आपको बता दो स्क्रीन के उपर आपको पीछे mail दिखाई दे रही होगी तो इस ट्राइक की mail आती है आपके पास copyright strike के लिए तो उसको हम लोग कैसे पता करेंगे कि हमारे जो वीडियो है हमारा जो वीडियो है उस पर copyright क्लेम किस ने किया हैं और वो उसका जवाब है वह कैसे यह तो मैंने जिस तरीगे से जवाब दिया है तो दोस्तम इस तरीगे से आप अपने यूटूब चैनल पर कोई भी यह आप YouTube से mail आता है copyright strike का तो आप इस तरीके से वह remove कर सकते हो या जिसने आप पर जो copyright का claim किया है उस website को या जिसमें भी आपने वीडियो बनाया जिस पर भी आप आप पर claim किया गया है उसको आप mail करके sorry भी बोल सकते हो या education उद्यूकेसट्रप्रपस्ट के वीडियो के हिसाब से भी आपया इसाब से मेल कर सकते हो तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने यूटूब चैनल पे स्टूडियो के अंदर जाकर भी आपका जो प्युम्हाइट इस्ट्राइग के वो जरूर करें तो आज के लिए इतना ही अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाइबाइब धन्यवाद जहीं